हेलो दोस्तों मैं आकाशगर्ग आज इस वीडियो में आप सभी को स्टार हेल्थ एजेंट से जुड़े हुई एक अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ जो की है minimum target को लेकर तो यहाँ पर अगर आप एक स्टार हेल्थ की एजेंट हैं तो आपके पास एक इमेल आ चुकी होगी स्टार हेल्थ की तरफ से जिसमें लिखा हुआ है कि आप आपको minimum target स्टार हेल्थ में भी करना होगा पहले अगर हम LIC के बात करें तो LIC में आपको minimum business guarantee करना होता था यह हम कह सकती है minimum target करना होता था और अगर हम Star Health के बात करें तो उसमें ऐसी कोई भी requirement नहीं थी आपके अवल एक policy करके भी अपनी agency को active रख सकते थे लेकिन अब यहाँ पर इस rule को change कर दिया गया है तो यहाँ पर आप इस email में देख सकते हैं IIDA regulation के according अब आपको minimum business guarantee करना होगा तो यहाँ पर अगर हम target के बात करें तो यहाँ पर आपको 6 fresh health insurance policy करनी होगी और साथ इसाथ उसका जो fresh premium है वो total 25,000 रुपे होना चाहिए यानि कि आपको कम से कम 6 insurance policy करनी है और जो उनका total premium है वो कम से कम 25,000 रुपे का amount होना चाहिए और यह जो target है वो आपको 2023 से 2024 के बीच में करना है यानि कि जो भी यह financial year है 2023-2024 इसी के बीच में आपको यह target complete करना होगा उसके बाद यहाँ पर यह भी लिखा गया है कि अगर आप यह target पूरा नहीं करते हैं तो आप पर कोई action भी हो सकता है action के अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो आपकी agency है वो terminate हो सकती है या जो भी आपको renewal commission होगा वो उसमें नहीं मिलेगा तो यहाँ पर अब आपको star health में भी अच्छा काम करना है जैसे आप LIC में करते थे यहाँ पर जो आपको minimum business guaranteed है छे number of policy और उनका जो premium है वो 25,000 रुपे होना चाहिए यह target आपको ज़रूर अचीव करना है तो आपका इस update के बारे में क्या कहना है आप मेरे को comment करके बता सकते है मिलता हूँ आप सभी को एक नई और exciting वीडियो के साथ तब तक के लिए आप सभी को goodbye and take care